Hello friend, welcome to my channel. इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए हमने Astin की लंबाई सात इंच ली है और Astin की चौड़ाई आप अपने साइज़ के अनुसार लेंगे। इसमें डिज़ाइन बनाने के लिए हमें हाफ़ गोल शेप में बाकरम की कटिंग कर लेनी है। डिज़ाइन की लंबाई चार इंच है और इसकी चौड़ाई हमने साढ़े पाँच इंच ली है। बाकरम की चौड़ाई हमने एक इंच ली है। बिल्कुल इसी तरीके से हाफ़ गोल शेप में कपड़े पे आपको बाकरम को ऐसे चिपकाकर इसके किनारे की साइड में ऐसे सिलाई चला लेनी है। इस डिज़ाइन को अब हम Astin के कपड़े पे लगाएँगे। तो ये रहा हमारा Astin का कपड़ा। इसे हम ओपन करेंगे और डिज़ाइन को बीच में ऐसे लगाएँगे। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में हमें डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। धागे को कट करने के बाद जिस शेप में हमारी डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद डिज़ाइन को प्रॉपर शेप में फोल्ड करने के लिए हम किनारे की साइड से हल्का हल्का कपड़े को ऐसे कट करेंगे। अब हम इसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। डिज़ाइन को हमें ऐसे फोल्ड करके सीधा कर लेना है और इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने पे डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अब हमें चकोर शेप में कटा हुआ दो कलर का कपड़ा लेना है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों पाँच इंच है। दोनों कपड़े को हमें ऐसे ज्वाइंट करना है और तिरछी में फोल्ड करते हुए हमें इसे कट कर लेना है। कपड़े को दो भागों में ऐसे कट करने के बाद अब हमें दोनों कपड़े को ज्वाइंट करते हुए इसके ऊपर सिलाई चलानी है। तो ये देखिए, यहाँ पे हम ऐसे तिरछी में सिलाई चला लेंगे। अब हम कपड़े को फोल्ड करके सीधा करेंगे और यहाँ किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। किनारे की साइड में आपका दूसरे कलर का कपड़ा हल्का सा दिखना चाहिए। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और दोनों साइड से कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करेंगे। अब हमें किनारे की साइड में यहाँ से सिलाई चला लेनी है। दूसरे साइड से भी सिलाई चला लेंगे। अब हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। तो ये देखिए, ऐसे हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे और दो इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े को हमें दोनों साइड से फोल्ड करना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चलाते हुए हमें चौड़ी पट्टी की डोरी तैयार कर लेनी है।
अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस चौड़ी पट्टी की हमें सात इंच की लंबाई नापकर यहाँ से कट कर लेनी है। सेम साइज़ का हम दो चौड़ी पट्टी ऐसे कट करेंगे। अब इस चौड़ी पट्टी को हमें डिजाइन के ऊपर लगाना है। तो ये देखिए डिजाइन के किनारे की साइड में यहाँ पर चौड़ी पट्टी को लगाएँगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी हम चौड़ी पट्टी को लगा लेंगे। ये देखिए ऐसे हमें दूसरे साइड में भी लगा लेना है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। हमने डिज़ाइन के दोनों साइड में चौड़ी पट्टी को लगा लिया है। सेम साइज़ का फ्रेंड हमें ऐसी एक और डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए हमने दो डिज़ाइन बना ली है। अब हमें दोनों डिज़ाइन को ऐसे ज्वाइंट कर लेना है, एक के ऊपर एक ऐसे लगाकर, और इसके बीच में हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और इस डिज़ाइन को फ्रेंड हम कागज़ पे लगाकर डिज़ाइन के चारों तरफ में हम सिलाई चला लेंगे। ये देखिए कागज़ के ऊपर हम डिज़ाइन को ऐसे लगाएंगे और चौड़ी पट्टी को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हम इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाने के बाद यहाँ से हमें एक्स्ट्रा चौड़ी पट्टी को कट कर लेना है। एक्स्ट्रा चौड़ी पट्टी को कट करने के बाद इस डिज़ाइन को हम Astin के कपड़े में लगाएंगे। तो ये देखिए Astin के कपड़े में हमें इस डिज़ाइन को ऐसे लगाना है। हमारा चौड़ी पट्टी का फ्रेंड जो डिज़ाइन है उसे हमें सुई धागा की मदद से Astin के कपड़े में ज्वाइंट कर देना है। केवल चौड़ी पट्टी को पकड़ते हुए हम इसे Astin के कपड़े में ज्वाइंट कर देंगे। अगर आप इस डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाना चाहते हैं तो सिलाई चला सकते हैं, लेकिन सुई धागा की मदद से अगर आप इस डिज़ाइन को ज्वाइंट करेंगे तो आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। ये देखिए हमने सुई धागा की मदद से चौड़ी पट्टी को ज्वाइंट कर लिया है। अब हमें डिज़ाइन बनाने के लिए छः इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई हमें Astin की चौड़ाई के बराबर लेना है। ये देखिए कपड़े पे हम Astin के कपड़े को ऐसे लगाएंगे और इसके किनारे की साइड में हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे।
अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। सिलाई चलाने के बाद यहाँ से हम एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट कर लेंगे। अब हमें कपड़े को सीधा करना है। तो ये देखिए कपड़े को ऐसे सीधा करके हम फोल्ड करेंगे, फिर डिज़ाइन के ऊपर यहाँ पर लगाते हुए हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। एक बराबर में सीधी सिलाई चलाते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और इस कपड़े को हमें अब ऐसे बीच में से फोल्ड करना है। ये देखिए, इसे ऐसे चपटा करते हुए बीच में से हमें अच्छे से फोल्ड कर देना है। इसे ऐसे फोल्ड करने के बाद कपड़े के बीच में यहाँ पे हम सुई धागा की मदद से चूनट बना लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी चूनट बना लेना है कपड़े के बीच में ऐसे। अब किनारे की साइड से इस कपड़े को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चलाकर यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। दूसरे साइड से भी हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है सिलाई चलाकर। अब हमें इस डिज़ाइन में फ्रेंड बटम को लगाना है तो मार्केट जैसा रेडीमेड बटम बनाने के लिए हमने फ्रेंड शर्ट का बटम लिया है और इसे हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए कपड़े में हम इस बटम को ऐसे फोल्ड करके धागे की मदद से अच्छे से लॉक कर देंगे और पीछे की साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। ऐसी हमें दो और बटम बनाकर तैयार कर लेनी है। सुई धागा की मदद से इस बटम को हम डिजाइन में यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पे लगा लेंगे, जो कि इस डिज़ाइन में और भी प्यारा लगेगा। डिज़ाइन के पीछे की साइड से हमें सारे कागज़ को अच्छे से निकाल लेना है। कागज़ को निकालने के बाद हमारा डिज़ाइन और भी प्यारा लग रहा है। तो फ्रेंड, आपको हमारी ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching.